आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आप देख रहे हैं vlogs fusion. अस्सलाम वालेकुम, मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ बहुत मज़े के french toast की रेसिपीज़। सो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा। तो जी पहले हमें चाहिए अंडे। सिंपल french toast बना रहे हैं तो मैंने लिए हैं चार अंडे। आप क्वांटिटी अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं जितने आपको चाहिए। अंडे के बाद इसके बाद करेंगे अंडे का फंडा। तो उसके लिए हम डालेंगे इसके अंदर चीनी। ये है जी शुगर पाउडर। चीनी को सिंपली ग्राइंड किया है, पीस लिया है, वो मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। और फिर इसको फेंटेंगे अच्छी तरह से। और मेरा आपको मशवरा ये है कि उस शख्स को इमेजिन करें जिस पे आपको गुस्सा है और बस फिर इसको रख के फेंटें, ये फेंटें कि बस इसके बाद बड़ी खुशी होगी आपको और बड़ी तसल्ली होगी। तो <laughs> तो ये अंडा फेंटा गया अच्छी तरह से। अब इसको दोनों तरफ से ब्रेड के स्लाइस पे लगा लेंगे अंडे को और सिंपली बस इसको तवे पे डालें और फिर दोनों साइड से सेक लें। एक साइड से पक के ये होगी दूसरी साइड और फिर ये होगी हमारी रेसिपी रेडी। सिंपल सी french toast की ये रेसिपी है। आगे आ रही हैं सर्दियाँ और सर्दियों में ये बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है, तो फिर सर्दियों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर पहले कभी नहीं की। अगर की है तो इस दफ़ा भी सर्दियों में इंजॉय कीजिएगा। अब बात करते हैं जी हमारी नेक्स्ट रेसिपी की। हम बना रहे हैं जी banana french toast। उसके लिए लिए हैं मैंने दो केले, इनको कर लेंगे अच्छी तरह से मैश। जादू। अच्छा जी, तो ये दोनों जो मैश किए हुए केले हैं इनको उस मिक्सचर में डाल देंगे जो अंडे और चीनी का हमने सिंपल french toast के लिए बनाया था, ठीक है। ये चले गए दोनों इसके अंदर, नहीं जा रहे, अच्छा चम्मच के साथ इसके अंदर मैं डाल लेती हूँ। तो ये डालिए इसके अंदर और फिर इसको अच्छी तरह से फेंटेंगे, प्रॉपरली इनको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि इसके अंदर मिक्स हो जाए। और इसके अलावा हाँ, एक और चीज़ कि अगर आपको दालचीनी का टेस्ट पसंद है तो आप दालचीनी पाउडर ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा करता है। मुझे तब उस टाइम याद नहीं रहा था तो फिर मैंने डाला नहीं, तो अब मुझे याद आया, मैं सोचा आप लोगों को बता दूँ अगर आप ऐड करना चाहें तो। ये दोनों साइडों पे अच्छी तरह से स्लाइस पे लगा लेंगे अंडा और फिर इसको तवे पे फ्राई होने के लिए डाल देंगे। तो ये थोड़े से जो बनाना एंड पे बच गए थे, मिक्सचर बच गया था एंड पे, तो फिर मैंने डाल दिया। अब इनको दोनों तरफ से प्रॉपरली सेंक लें ऑयल डाल के तवे पे। तो ये हो गई जी हमारी recipe ready banana french toast की। तो ये है जी सर्दियों के लिए आपका तोहफ़ा तोहफ़ा। <laughs> ओके जी, रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी और सब्सक्राइब।